Hello student, I am Doctor Amit Bhatnagar, working as Senior Research Officer in the Department of Agronomy at GB Pant University of Agriculture and Technology, Pantnagar, Uttarakhand. आज जो है हम कैलकुलेशंस करेंगे और फर्टिलाइज़र पे कैलकुलेशन करेंगे, और ये कैलकुलेशन पे short numericals generally competitive examinations में पूछे जाते हैं। ये न्यूमेरिकल शॉर्ट होते हैं लेकिन बड़े ट्रिकी होते हैं। और दूसरा, जब हम कोर्स पढ़ते हैं, चाहे बीएससी के पढ़ें या एमएससी के करें या पीएचडी के कोर्स करें या हम रिसर्च में जाएं, तो भी हमें इन फर्टिलाइज़र कैलकुलेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारे चाहे कोर्स में हमें पढ़ना हो तो हमें कैलकुलेशंस आनी चाहिए, या हमें कंपटीशन में न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं तो भी हमें इनकी कैलकुलेशंस पता होनी चाहिए। तो ये कैलकुलेशन पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और ये हमको बहुत क्लियर होना चाहिए। और फर्टिलाइज़र की कैलकुलेशन तो जनरली पूछी जाती हैं कंपटीशन में, तो ये हम इसको कैसे सॉल्व करें, तो इसको आज हम कई Fertilizers के साथ सॉल्व करके देखेंगे इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। और इसके अलावा एक न्यूमेरिकल्स की बुक भी है, आप उस बुक को भी रेफ़र कर सकते हैं। ये book mathematical agriculture concept and numericals, मैंने इस बुक को लिखा है। उसमें कई सारे न्यूमेरिकल्स हैं और फर्टिलाइज़र पर नहीं है, बहुत न्यूमेरिकल्स इसमें दिए हुए हैं। तो लगभग सारे एस्पेक्ट के इसमें न्यूमेरिकल कवर कर रखे हैं, तो आप इस बुक से भी इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज जो हम करेंगे वो फर्टिलाइज़र पे करेंगे, और जो फर्टिलाइज़र हम जनरली यूज़ करते हैं तो उसका हमें Nitrogen phosphorus कंटेंट पता होना चाहिए। इन जनरल तो एग्जामिनेशंस में कंटेंट दिया जाता है, लेकिन कुछ एग्जामिनेशन में इसका कंटेंट नहीं देते हैं, ये जानने के लिए कि स्टूडेंट को इसका कंटेंट पता है या नहीं पता है। तो इस तरह से दो क्वेश्चन बन जाते हैं। एक तो मान लीजिए DAP पे क्वेश्चन दिया, तो अगर स्टूडेंट को पता है कि इसमें phosphorus Nitrogen कितना परसेंट है, उसका ये नॉलेज लेवल चेक हो जाता है। दूसरा, वो किस तरह की उसकी कैलकुलेटिव पावर है ये भी चेक हो जाती है। तो हमको ये तीन चार ही Fertilizers हैं जो नॉर्मली यूज़ होते हैं, तो इसका कंटेंट हमें पता होना चाहिए और उसका कन्वर्जन फैक्टर। देखिए, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट फर्टिलाइज़र है वो है Urea. तो सभी एक्सपेरिमेंट्स में या किसी भी फील्ड में, क्रॉप कल्टीवेशन में Urea को बहुत यूज़ किया जाता है, और इससे केवल हमें एक ही न्यूट्रिएंट मिलता है, वो Nitrogen, और ये 46% इसमें Nitrogen कंटेंट होता है। और इसका कन्वर्जन फैक्टर जो होगा उसको याद रखें 100/46। ये कैसे आता है, ये कैलकुलेशन में आएगा, इसको बताएंगे, लेकिन इसको याद रखें 100/46 की वैल्यू आएगी 2.17 या ये हो गया 2.2। तो इसका मतलब कि Urea अगर हमें Nitrogen दी हुई है तो हम 2.2 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें Urea की अमाउंट पता चल जाएगी। इसका मतलब यह है कि अगर हमें 100 केजी Nitrogen अप्लाई करनी है तो 100 को 2.2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 100 multiplied by 2.2 that is 220 kg urea is required to supply 100 kg nitrogen. तो ये 2.2 का फैक्टर याद रखिए। दूसरा इंपॉर्टेंट फर्टिलाइजर है DAP. DAP में देखिए 46% पी टू ओ फाइव, जितना Urea में Nitrogen होता है उतना DAP में phosphorus होता है, और 18% Nitrogen. तो इसमें भी इसका कन्वर्जन फैक्टर क्या हो जाएगा, 100 अपॉन 46 that is 2.2। तो DAP में जो phosphorus का फैक्टर है वही फैक्टर Urea में Nitrogen का है, तो ये 2.2 आपको याद रखना चाहिए। और जो DAP की अमाउंट निकलेगी उससे हम 0.18, 18% का मतलब है 0.18, तो जो DAP निकलेगा उस DAP से हम 0.18 को मल्टीप्लाई कर दें तो Nitrogen की अमाउंट मिल जाएगी। अभी हम जब कैलकुलेशंस करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा, बस आपको यहाँ ये अभी कन्वर्जन फैक्टर याद रखने हैं। तो DAP से अगर Nitrogen लेनी है तो उसका कन्वर्जन फैक्टर क्या हो जाएगा, 0.18। यहाँ आपको 100 से इसको डिवाइड नहीं करना है, ये DAP से Nitrogen लेने का कन्वर्जन फैक्टर है। तीसरा जो फर्टिलाइजर है वो है MOP, और MOP में 60% के टू ओ होता है, तो इसका जो कन्वर्जन फैक्टर बनेगा 100 अपॉन 60 that is 1.67, और इसको हम लिख सकते हैं 1.7। तो देखिए, तो अब हमारे पास बेसिकली तीन कन्वर्जन फैक्टर हैं, Urea, Nitrogen को Urea में कन्वर्ट करने के लिए 2.2, phosphorus को DAP में कन्वर्ट करने के लिए 2.2 सेम फैक्टर है, और potassium से MOP निकालने के लिए 1.7 फैक्टर है। इसका मतलब अगर हमें 10 केजी potassium चाहिए तो हमें कितना MOP देना पड़ेगा, 10 मल्टीप्लाइड बाय 1.7 that is 17 KG. इसका मतलब जब हम 17 केजी MOP देंगे तो हमें 10 केजी potassium मिलेगा। तो ये कुछ कन्वर्जन फैक्टर थे जो आपको पता होने चाहिए। इसके बाद जो है हम Fertilizers की कैलकुलेशन करते हैं कि जो नॉर्मली जो फर्टिलाइज़र की जो डोज होती है उससे हम कैसे कैलकुलेट करें। तो आप इसको नोट करते चलिए ताकि ये आपको याद करने में आसानी रहे, कोई प्रॉब्लम ना आए। मान लीजिए कि किसी क्रॉप में 120 KG nitrogen, 60 KG phosphorus and 40 KG potassium apply करना है। तो ये एक नॉर्मल डोज सीरियल्स की होती है, चाहे वीट है, राइस है, मेज़ है, ये एक नॉर्मल डोज है जो हम सीरियल्स में अप्लाई करते हैं। 120 KG nitrogen plus 60 KG P two O five plus 40 KG potassium पर हेक्टर, ये केजी है पर हेक्टर, ये अप्लाई करना है। और इन जनरल ये क्वेश्चन दिया जाता है कि बेसल जो डोज है, बेसल डोज में one third nitrogen plus full P and K देना है, फुल phosphorus एंड potassium. तो इसको phosphorus को पी टू फाइव में लिखते हैं और potassium को ऑक्साइड फॉर्म में लिखते हैं, क्योंकि ये इनके रिएक्टिव हैं, इनके इक्विवेलेंट्स लिखे जाते हैं। तो जो मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखा है फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर और पोटेशियम फर्टिलाइजर, आप उसको वीडियो को देखेंगे तो ये चीज़ें आपको और क्लियर होंगी। तो जनरली यहाँ Nitrogen वन फोर्थ भी हो जाती है या वन थर्ड भी हो जाती है, और Nitrogen को हम स्प्लिट्स में देते हैं। तो one third one third one third में दे सकते हैं या one fourth one fourth one fourth में दे सकते हैं। तो बेसल में कभी भी फुल अमाउंट ऑफ Nitrogen नहीं डाली जाती है, Nitrogen को स्प्लिट में डालते हैं। phosphorus और potassium चूंकि सॉइल में फिक्स हो जाते हैं, इसलिए इनकी शुरू में ही हम पूरी डोज डाल देते हैं। जैसे जैसे टाइम निकलता है, विद the time क्या होते हैं, ये सॉल्युबल होते जाते हैं और फिर अवेलेबल हो जाते हैं। तो जब इन फॉस्फेटिक पोटेशियम फर्टिलाइजर को डालते हैं ये सॉल्युबल होते हैं, लेकिन सॉइल में डालते ही रिएक्शंस कर देते हैं, इनसॉल्युबल कंपाउंड बन जाते हैं या नॉन एक्सचेंजेबल फॉर्म में आ जाता है potassium, प्लांट को तुरंत अवेलेबल नहीं हो पाता। थोड़े टाइम बाद जब ये सॉल्युबल होते हैं या एक्सचेंजेबल फॉर्म में आते हैं तब प्लांट्स को अवेलेबल होते हैं। यही रीज़न होता है कि हम फॉस्फेटिक और पोटेशियम फर्टिलाइजर को, अ, स्प्लिट्स में नहीं डालते हैं, पूरा इनिशियली बेसल में डालते हैं। और Nitrogen क्या होता है, बहुत लॉसेज हो जाते हैं, लीचिंग लॉस होता है, डिनाइट्रिफिकेशन लॉस हो जाता है, वोलेटिलाइजेशन लॉस होता है। तो इस कारण से Nitrogen को हम एक बार में पूरा नहीं डालते हैं, इसको स्प्लिट्स में डालते हैं। तो वन थर्ड Nitrogen देंगे तो इसमें कितना हो गया इसका one third, forty K G nitrogen. इसका मतलब हमें देना है sixty K G P two O five देना है और हमें फोर्टी के जी, अ, potassium देना है। ये हमको अमाउंट देनी है। अब देखना पड़ेगा हमारे पास फर्टिलाइजर क्या क्या है। मान लीजिए हमारे पास Fertilizers Urea है, DAP है और MOP है, ये तीन फर्टिलाइजर हैं। मान लीजिए ये तीन, अभी और भी हो सकते हैं फर्टिलाइजर, अभी हम ये तीन फर्टिलाइजर मान के चलते हैं, हमारे पास केवल तीन है। तो देखिए यहाँ हमारे पास DAP या SSP नहीं है, तो अभी हम DAP से कैलकुलेट करेंगे, बाद में SSP से करेंगे। तो देखिए DAP में क्या है कि Nitrogen भी और phosphorus भी है, तो ऐसे केस में हम पहले DAP की calculation phosphorus से करते हैं कि इससे हमें कितना, आ, phosphorus मिलेगा। तो देखिए अभी मैंने आपको कन्वर्जन फैक्टर बताया था कि जो DAP का जो कन्वर्जन फैक्टर है वो कितना है, 2.2। तो यहां हमें देखना पड़ेगा कि हमें कितना phosphorus देना है, 60 केजी देना है। तो हमें इसका मतलब 60 केजी phosphorus के लिए क्या करना पड़ेगा, 60 को 2.2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आ जाएगा 132 केजी। तो इतना DAP 132 केजी DAP हमको देना पड़ेगा। ये कन्वर्जन फैक्टर से निकाला है इसको। और दूसरा ये कैसे निकला है ये भी मैं आपको बता देता हूं। दे-, देखिए DAP में कितना phosphorus है, 46% phosphorus है। तो इसका मतलब यह है कि अगर हम 100 केजी DAP देंगे तो हमें 46 केजी phosphorus मिलेगा। तो हमें 60 केजी phosphorus देने के लिए कितना DAP डालना पड़ेगा, ये बेसिकली क्वेश्चन यहाँ बनता है। तो देखिए 46 केजी P2O5 हमें तब मिलता है जब हम 100 केजी DAP देते हैं। तो 1 केजी phosphorus कब मिलेगा हमें, जब हम 100 अपॉन 46 केजी DAP डालेंगे। और हमें कितना phosphorus चाहिए, 60 केजी phosphorus चाहिए। तो ये हो जाएगा, तो 60 केजी phosphorus के लिए कितना हो जाएगा ये 100 अपॉन 46 इंटू 60। अब देखिए ये जो फैक्टर है 100 अपॉन 46, ये हर बार कैलकुलेशन में आएगा जब भी हम DAP से कैलकुलेशन करेंगे। तो अब इसको हमें डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, इसको हमने याद कर लिया था, ये 2.17 है और शॉर्ट में इसको हमने 2.2 कर लिया था। तो इसकी एज सच कैलकुलेशन करेंगे तो ये 130.5 के आसपास आएगा और ये और ये देखिए सेम है। तो चूंकि ये वन पॉइंट, टू पॉइंट वन सेवन से निकला है और ये हमने ये पूरी कैलकुलेशन से ये हमने कन्वर्जन फैक्टर से निकाला है, तो ये देखिए अप्रॉक्सीमेट सेम अमाउंट आ गई। तो हम इस लंबी, अ, कैलकुलेशन से बचने के लिए क्या करते हैं, कन्वर्जन फैक्टर को याद रखते हैं। तो 1-2 किलो का कोई अंतर, अ, खास अंतर नहीं होता। आप यदि ऑप्शंस में आया होगा, ऑप्शंस दिए होंगे तो आप देख लेंगे कि 130.5 या 132 सेम ही है। तो ये देखिए हमें कन्वर्जन फैक्टर, अ, से हमने DAP निकाला और ये हमने किससे निकाला, कैलकुलेशन से निकाला। तो देखिए सेम आया। तो हम चलिए 132 से चलते हैं, कन्वर्जन फैक्टर से चलते हैं। ये भी मैंने आपको प्रोसीजर बता दिया है कि क्या प्रोसीजर हम अडॉप्ट करते हैं। अब हमें पता चल गया कि भाई DAP से, अ, 132 केजी हम जब DAP डालेंगे तो हमें 60 केजी phosphorus मिलेगा। अब हम 132 केजी जब हम, अ, DAP डाल रहे हैं तो हमें इससे कितनी Nitrogen मिलेगी इसको देख लेते हैं अब। तो इसके लिए देखिए क्या है, DAP में कितने परसेंट Nitrogen है, 18% Nitrogen है। तो इसका मतलब यह है कि जब हम 100 केजी DAP डालते हैं तो हमें 18 केजी Nitrogen मिलती है। 100 केजी DAP से कितना Nitrogen मिल रहा है, 18 केजी Nitrogen मिलता है, क्योंकि उसमें 18% Nitrogen है। और हमारे पास कितना केजी DAP है, 132 केजी है। तो 132 केजी DAP से हमें कितना मिलेगा Nitrogen, Eighteen upon hundred into one thirty two. तो मैंने जो आपको बताया था पॉइंट वन एट DAP से जो Nitrogen का कन्वर्जन फैक्टर 0.18 बताया था, वो 0.18 यहाँ से आया है वो। तो आपको पता चल गया होगा कि 0.18 फैक्टर कहाँ से आया है। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई कर लेंगे 18 इंटू वन थर्टी टू, तो इसको मैं कैलकुलेट कर देता हूँ। 18 मल्टीप्लाइड बाय 132, सॉरी, तो 23.76, तो ये हो गया करीब 23.476, मतलब 24 केजी। तो ये अप्रॉक्सीमेट 24 केजी जो है Nitrogen हमें मिल गई। फिर से समझ लीजिए कि जब हमें 60 केजी phosphorus देना था तो हमें DAP देना पड़ा 132 केजी। जब हम DAP अप्लाई करेंगे तो उसके साथ Nitrogen भी मिल जाएगी, क्योंकि उसमें Nitrogen भी है। Nitrogen कितनी है? 18% है। तो 132 केजी DAP देने से हमें 24 केजी Nitrogen मिल गई। और हमें Nitrogen देनी कितनी थी? यहां से देखिए 40 केजी। तो जो रिमेनिंग Nitrogen है, जो रेस्ट या रिमेनिंग है, वो कितनी हुई? Remaining nitrogen 40 minus 24 that is 16 KG nitrogen. अब ये 16 केजी Nitrogen किससे हमें देनी है? वो हमें देनी है Urea से। तो अब Urea हमें कितना देना पड़ेगा? Urea का मैंने कन्वर्जन फैक्टर बताया था, आ, 2.2, या हम उससे भी देख लेते हैं कि Urea में 46% Nitrogen है, मतलब 100 केजी Urea से 46 मिलती है, तो एक केजी Nitrogen से 46 अपॉन, सॉरी, ठीक है, हमें 16 केजी Nitrogen देना है, तो इसको मैं यहाँ कर देता हूँ। अब हमको जो कितना है हमारे पास 16 केजी Nitrogen है। अब ये Nitrogen हमें Urea से देनी है। अब Urea में कितना Nitrogen है? 46% Nitrogen है। तो इसका मतलब यह है कि हमें 46 केजी Nitrogen तब मिलती है जब हम 100 केजी Urea अप्लाई करते हैं। तो 1 केजी Nitrogen के लिए हमें कितना करना पड़ेगा? 100 अपॉन 46, और हमें कितना देना है? 16 केजी Nitrogen देना है। तो कितना हो जाएगा ये? 100 अपॉन 46 मल्टीप्लाइड बाई 16। तो देखिए 100 अपॉन 46 क्या आ गया, फिर वही कन्वर्जन फैक्टर आ गया 2.17 या 2.2। तो सी-, अगर आप सीधा कन्वर्जन फैक्टर भी लगा देते हैं तो भी ये आ जाएगा 60।
इसको कर लेते हैं 16 डिवाइडेड बाई 46, तो ये हो गया 34, अबाउट 35 केजी, 35 केजी Urea. अगर हम इसको देखिए उससे भी कर सकते थे, सीधे कन्वर्जन फैक्टर से भी इसको कर सकते थे, क्योंकि Urea का जो कन्वर्जन फैक्टर मैंने क्या बताया था, 2.2 बताया था। तो यहाँ अगर हम कन्वर्जन फैक्टर लें तो 16 केजी Nitrogen के लिए हमें कितना लगाना पड़ेगा, 2.2। तो कितना आ गया ये, तो इसका दो लगे दो, 34.2 केजी Urea जो हमने कन्वर्जन फैक्टर से यूज़ किया। तो देखिए 34.2 और 35, ये देखिए अप्रॉक्सीमेट क्या आ गए, सेम आ गए। तो आप सीधे कन्वर्जन फैक्टर भी लगा सकते हैं और आप जो है कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। तो ये जो है ऑलमोस्ट, अ, सेम वैल्यू आएगी। तो हमें कैलकुलेशन इजी करने के लिए क्या पता होना चाहिए, कन्वर्जन फैक्टर पता होना चाहिए। तो जितने Nitrogen चाहिए उसको 2.2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, Urea आ जाएगा। और जितना आपको DAP चाहिए phosphorus को 2.2 से कर दीजिए, उतना DAP की अमाउंट आ जाएगी। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब बचती है कैलकुलेशन पोटाश की, potassium की। तो देखिए potassium का जो हमें कितनी डोज देनी है, potassium का हमें देना है डोज 40 केजी। यहाँ हमें 40 केजी देना है और potassium का एक सोर्स है हमारे पास केवल MOP है। तो MOP में कितना है, 60% के टू ओ है। तो इसका मतलब यह है कि जब हम 100 केजी MOP डालते हैं तब हमें 60 केजी potassium मिलता है। मतलब 60 केजी के टू ओ हमें तब मिलता है जब हम 100 केजी MOP अप्लाई करते हैं। तो हमें कितना डालना है, 40 केजी। तो 40 केजी के टू ओ के लिए हमें कितना MOP डालना पड़ेगा, 100 अपॉन 60 इंटू 40। तो देखिए ये जो 100 अपॉन 60 है, यही कन्वर्जन फैक्टर क्या आया था, 1.7 या 1.66। तो आप सीधे कन्वर्जन फैक्टर को भी, अ, लगा सकते हैं, अदरवाइज आप इसको भी, अ, कर सकते हैं। तो 100 इंटू 40 अपॉन 60, इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हो गया 66.66, मतलब 67 केजी। तो ये इतना जो है MOP हमें अप्लाई करना पड़ेगा। और अगर आपको सीधे कन्वर्जन फैक्टर याद था तो क्या करना था, हमें 40 केजी के टू ओ हमें डालना है, इससे सीधे कन्वर्जन फैक्टर हमने डाल दिया 1.7। तो देखिए कन्वर्जन फैक्टर से हम सीधे लगाते हैं तो ये आ गया 68 केजी MOP। तो आप कन्वर्जन फैक्टर याद रखें और प्रोसीजर भी पूरा याद रखें। तो अभी मैंने दोनों तरीके से बता दिया, प्रोसीजर से भी और कन्वर्जन फैक्टर से भी। बस हमें याद ये रखना है, जब हमें DAP देना है तो पहले हमें DAP की डोज कैलकुलेट करनी है phosphorus से। अब जितना DAP की डोज निकलती है phosphorus पूरा देने के लिए, उतने DAP से हमने देखा भाई कितनी Nitrogen गई। अब जितनी Nitrogen सप्लाई हो गई DAP से और जितनी Nitrogen देनी थी फोर्टी के जी उसको माइनस कर दिया, क्योंकि इतनी Nitrogen तो DAP से चली गई है। अब बाकी जो Nitrogen बची हम, बची हम किससे देंगे, Urea से देंगे। तो Urea का कन्वर्जन फैक्टर में क्या लगा दिया, two point two, thirty four आ गया। इसी तरह से MOP का है फोर्टी, फोर्टी का सीधे कन्वर्जन फैक्टर वन पॉइंट सेवन लगा दिया, सिक्सटी एट के जी आ गया। ये हमने प्रोसीजर देखा तो प्रोसीजर से भी लगभग वही अमाउंट आएगी, थोड़ा सा अंतर इसलिए होता है क्योंकि हमने उसको, डेसिमल को कम कर दिया है। तो ये न्यूमेरिकल हुआ आ, जब हमारे पास क्या है, DAP है, SSP है और MOP है। मान लीजिए कि यही न्यूमेरिकल है और हमारे पास DAP ना होकर के SSP है, तब हम कैलकुलेशन कैसे करेंगे और फर्टिलाइजर की हमें न्यूट्रिएंट की डोज यही देनी है, तब कैलकुलेशन थोड़ी सी अलग हो जाएगी क्योंकि अब हम यहाँ DAP नहीं दे रहे हैं। इसको देख लेते हैं कैसे करेंगे इसको। देखिए न्यूट्रिएंट की डोज क्या थी, 40 केजी Nitrogen थी जब हमने इसको वन थर्ड लिया था, plus sixty K G P two O five plus forty K G potassium. अब हमारे पास जो फर्टिलाइजर हैं वो Urea है, SSP है और MOP है। अब Urea में केवल Nitrogen है, SSP में पी टू ओ फाइव है और MOP में केवल के टू ओ है। तो अब तीनों न्यूट्रिएंट की कैलकुलेशन अलग-अलग होगी। तो ऐसे केस में 40 केजी Nitrogen देने के लिए हम सीधे इसको 40 इंटू टू पॉइंट टू का कन्वर्जन फैक्टर लगा दीजिए। यहाँ लेकिन देखिए SSP में अलग होता है, तो ऐसे पहले Urea चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। तो 40 इंटू टू पॉइंट एट मतलब हो गया ये 88 के जी Urea. तो हमें क्या देनी पड़ेगी, 88 के जी Urea देनी पड़ेगी। उसको निकालने का तरीका मैंने आपको बताया था, फिर से बता देता हूँ, क्योंकि 100 के जी Urea से हमें कितना Nitrogen मिलता है, 46 के जी Nitrogen मिलता है, 46% है। मतलब 46 के जी Nitrogen हमें तब मिलती है जब हम 100 के जी Urea अप्लाई करते हैं। हमें कितना Nitrogen देना है, 40 के जी Nitrogen देना है। तो क्या हो जाएगा, 100 अपॉन 46 इंटू फोर्टी, यही कन्वर्जन फैक्टर आ गया 2.2 वाला। तो इसको कैलकुलेट कर लीजिए, ऑलमोस्ट यही वैल्यू आ जाएगी, 88 के आसपास इसकी वैल्यू आ जाएगी, 87 पॉइंट या समथिंग वैल्यू आ जाएगी ये। ठीक है, तो आप सीधे कन्वर्जन फैक्टर लगाइए, लेकिन प्रोसीजर भी आपको पता होना चाहिए। अब हम phosphorus पे चलें तो देखिए SSP हमें देना है SSP पे, और SSP में होता है 16% पी टू ओ फाइव।
तो इसका मतलब कि सोलह sixteen K G P two O five हमें तब मिलेगा जब हम hundred K G S S P apply करेंगे। तो हमें कितना देना है, सिक्सटी के जी देना है पी टू ओ फाइव, तो कितना हो जाएगा ये hundred upon sixteen into sixty K G S S P. अब देखिए हंड्रेड अपॉन सिक्सटीन, ये कन्वर्जन फैक्टर आप इसको याद रख सकते हैं। हंड्रेड अपॉन सिक्सटीन का जो कन्वर्जन फैक्टर वो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स के आसपास आता है। Hundred upon sixteen, six point two five, तो ये कन्वर्जन फैक्टर बन गया सिक्स पॉइंट टू फाइव। इसको आप याद रखें इंटू सिक्सटी, तो ये जो अमाउंट आ जाएगी ये SSP की आ जाएगी। तो SSP के लिए जो कन्वर्जन फैक्टर बना वो सिक्स पॉइंट टू फाइव बना। तो ये जो हम कैलकुलेशन करेंगे six point two five multiplied by sixty, तो ये हुआ three seventy five, three seventy five K G S S P. तो SSP के लिए जो कन्वर्जन फैक्टर बना वो क्या है, सिक्स पॉइंट टू फाइव, और Urea के लिए क्या है टू पॉइंट टू, MOP के लिए क्या है वन पॉइंट सेवन। तो ये कन्वर्जन फैक्टर आपको पता होना चाहिए। और DAP का लिख दे रहा हूं, हालांकि यहाँ कैलकुलेशन में नहीं है। DAP के लिए क्या है कन्वर्जन फैक्टर टू पॉइंट टू। तो ये प्रोसीजर हुआ। अब potassium के लिए आइए। potassium के लिए बिल्कुल वही होगा जो MOP का था, जो हमने पिछली उसमें कैलकुलेशन में किया है। MOP से हमें देना है, तो फोर्टी इंटू वन पॉइंट सेवन MOP का फैक्टर लगा दीजिए, तो हो गया सिक्सटी एट के जी MOP. तो अगर हमें SSP से हम दे रहे हैं तो हमारी कैलकुलेशन थोड़ी सी ना, Nitrogen के लिए और phosphorus के लिए अलग हो जाएगी, लेकिन potassium के लिए वही कैलकुलेशन रहेगी। तो ये हमने फर्टिलाइजर कैलकुलेशन देखी कि जब हमारे पास क्या है, Urea है, DAP है, SSP है, MOP है, और DAP नहीं है तो हमारे पास क्या है, SSP है। तो SSP के लिए कन्वर्जन फैक्टर 6.25 कैसे आया, ये आपको पता चल गया हंड्रेड अपॉन सिक्सटीन से। तो हमको कन्वर्जन फैक्टर याद होने चाहिए, कन्वर्जन फैक्टर से हमारी कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाती है। तो आ, मैं एक आपको और बता देता हूं इसमें कि अगर हमारे पास फर्टिलाइज़र होता NPK, NPK मिक्सचर अगर हमारे पास होता फर्टिलाइज़र, तो जनरली आजकल NPK fertilizer आ रहे हैं, बारह बत्तीस सोलह वाला फर्टिलाइज़र आ रहा है, तो उस सिचुएशन में हम कैलकुलेशन कैसे करते, तो वो कैलकुलेशन थोड़ी सी अलग है। तो ये तीनों तरह से आपको पता होना चाहिए क्योंकि एग्जाम में किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। और आजकल जो मार्केट में अवेलेबल है फर्टिलाइज़र वो NPK fertilizer अवेलेबल है, तो उससे हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है। तो इसको समझ लें, इसको कैसे करते हैं, इसको बड़े ध्यान से देखें आप।
हमारे पास मान लीजिए nutrient dose यही है, 120 केजी Nitrogen थी जिसमें हमें 1/3 देना है, 60 केजी phosphorus, 40 केजी potassium. अब हमारे पास NPK fertilizer है जिसका ग्रेड क्या है, thirty two, oh, sorry, twelve, thirty two, sixteen. इसका मतलब ये होता है कि 12% इसमें Nitrogen है, 32% पी टू ओ फाइव और 16 केजी potassium है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम 100 केजी NPK अप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 12 केजी Nitrogen मिलती है, प्लस 32 केजी पी टू ओ फाइव मिलता है, प्लस 16 केजी के टू ओ मिलता है। इसको थोड़ा सा ध्यान से समझें कि किस न्यूट्रिएंट के रिस्पेक्ट में पहले हमें इसकी कैलकुलेशन करनी है। तो हमें इसकी मीनिंग समझ में आनी चाहिए पहले। इसकी मीनिंग ये है 12%, 32%, 16% का मतलब यह है कि 100 केजी अप्लाई करने से इतने इतने केजी मिलता है। तो अगर हम 200 केजी देखिए NPK अप्लाई कर देंगे, इसका डबल कर दें तो डोज भी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। 24 KG nitrogen, 64 KG P two O five plus 32 KG potassium. अगर हम 200 केजी इस फर्टिलाइजर को अप्लाई करते हैं तो देखिए Nitrogen अभी पूरी नहीं हुई है, phosphorus भी पूरा नहीं हुआ है, ओ सॉरी potassium पूरा नहीं हुआ है, लेकिन phosphorus की डोज एक्स्ट्रा हो गई है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जो न्यूट्रिएंट एक्सेस जा रहा है अब ये डोज हमें कम करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब यह है कि हमें फर्टिलाइजर 200 केजी से कम डालना पड़ेगा। तो अब हम जो डोज एक्सेस हो रही है उसके रिस्पेक्ट में पहले हम कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ हमारा जो डिटरमाइनिंग न्यूट्रिएंट हुआ वो phosphorus हुआ। क्यों हुआ उसको फिर से समझ लीजिए, मल्टीपल में देखते हैं, 100 केजी डालने से, 200 केजी डालने से, 300 केजी डालने पे कौन सा न्यूट्रिएंट पहले एक्सेस होता है। जो न्यूट्रिएंट एक्सेस हो जाता है फिर उसी के रिस्पेक्ट में हम कैलकुलेशन करते हैं। तो यहाँ 200 केजी हम जैसे ही डालते हैं, phosphorus चार केजी, फोर केजी एक्स्ट्रा जा रहा है। डालना कितना था 60, जा कितना रहा है 64। तो अब हम, अ, क्या करेंगे, हम देखेंगे कि 60 केजी phosphorus के लिए हमें कितना डालना पड़ेगा। तो देखिए, अ, जो 32 केजी हमें पी टू ओ फाइव कब मिल रहा था हमें, जब हम 100 केजी NPK डाल रहे थे। तो हमें 60 केजी phosphorus कब मिलेगा, जब हम 100 अपॉन 32 इंटू 60, तो ये आ जाएगा 60 डिवाइडेड बाई 32, 187.5, मतलब अप्रॉक्सीमेट 188 केजी NPK।
तो जब 188 केजी NPK हम अप्लाई कर देंगे तब हमको 60 केजी phosphorus मिलेगा। तो अब हमको पता चल गया कि भाई 188 केजी NPK डालेंगे तब हमें phosphorus पूरा हो रहा है। तो अब 188 केजी NPK से Nitrogen कितना मिलेगा? Nitrogen कितना है? 12% है। तो मतलब 100 केजी NPK से Nitrogen कितना मिलता है? 12 केजी मिलता है। तो इसको ऐसे लिखें, 100 केजी NPK से Nitrogen कितना है? 12 केजी। तो 188 से कितना हो जाएगा? 12 अपॉन 100 इंटू 188। तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, 12 इंटू 188, ये हो गया 22.56, अप्रॉक्सीमेट इसको कर लेते हैं हम 23 केजी Nitrogen. ठीक है, इसको अप्रॉक्सीमेट कर लिया, पता चल गया आपको कैसे पता निकली है Nitrogen. अब देखिए Nitrogen में कितना देना था? 40 केजी देना था, और आई कितनी? 188 केजी NPK देने से केवल 23 केजी। तो रिमेनिंग एन कितना हुआ? रिमेनिंग Nitrogen हुआ 40 माइनस 23, तो कितना हुआ ये? ये हो गया 17 केजी Nitrogen. अब ये जो Nitrogen दी जाएगी वो Urea से दी जाएगी, तो इस NPK fertilizer के साथ इसका मतलब हमें कुछ Urea भी देनी पड़ेगी। तो अब 17 केजी Nitrogen के लिए Urea कितना देंगे हम, वही कन्वर्जन फैक्टर लगा दीजिए 17 इंटू टू पॉइंट टू जो हमने कैलकुलेशन की है, तो ये हो जाएगा 17 into two point two, thirty seven K G urea. तो 188 KG NPK and 37 KG urea ये हमको देना पड़ेगा। अब हम potassium देखते हैं, तो देखिए potassium हमको कितना देना है, 40 केजी। अब हम देखेंगे कि 188 NPK से कितना potassium अवेलेबल हुआ। तो देखिए 100 केजी NPK से हमें कितना potassium मिल रहा है, 16 केजी, क्योंकि इसमें 16% है। और हमने अप्लाई कितना किया था phosphorus के लिए, 188। तो 188 केजी NPK से कितना मिलेगा, 16 अपॉन 100 इंटू 188, तो ये आ जाएगा 16 इंटू 188, ये अप्रॉक्सीमेट आ गया 30 केजी। तो हमको 30 केजी potassium मिल गया है, किससे, 188 केजी NPK डालने से। और हमको देना कितना था, हमको देना था 40 केजी। तो रिमेनिंग कितना हुआ, रिमेनिंग potassium Forty minus thirty that is ten K G. अब ये जो potassium दिया जाता है इसका सोर्स होता है MOP. जान लीजिए जो रिमेनिंग Nitrogen होती है उसको हम Urea से देते हैं और रिमेनिंग पोटाश को हम MOP से देते हैं। तो ten K G MOP, sorry ten K G potassium हमें देना है, तो इसके लिए हमें MOP निकालनी है, ठीक है। तो इसके लिए कन्वर्जन फैक्टर लगा दीजिए जो बताया था 1.7 वाला, तो टेन के जी के लिए हो जाएगा ten into one point seven factor लगा दीजिए, that is seventeen K G M O P. तो ये निकला हमारा। तो ये मैं बता चुका हूँ कैसे निकलता है, पिछली कैलकुलेशन बताया था और सीधे यहाँ कन्वर्जन फैक्टर से हमने निकाल दिया है। तो इसका मतलब ये हमें फर्टिलाइजर देने के, ये न्यूट्रिएंट हमें देने के लिए 188 केजी NPK देना पड़ेगा, 37 केजी Urea देनी पड़ेगी और 17 केजी MOP देना पड़ेगा। तो NPK Fertilizers के साथ हमें Urea और MOP देनी पड़ती है। तो ये कैलकुलेशन थी जो मैंने बताई कि कैसे इसको हमें कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन सोचिए कि अगर ये मान लीजिए potassium की डोज 20 केजी होती तो उस केस में हम क्या करते? तो देखिए 20 केजी अगर होती तो 100 केजी देने से हमें कितना जा रहा है, 16 केजी जा रहा है, और 200 केजी देने से 32 केजी। तो इसका मतलब कि 188 केजी देने से भी हमको एक्स्ट्रा चली जाती potassium 30 केजी। अगर हमें 20 केजी potassium देना होता तो अगर हम इस तरह से कैलकुलेशन करते तो यहाँ 30 केजी potassium जा रहा है जो कि 10 केजी एक्स्ट्रा हो जाता। तो ऐसे केस में हम क्या करते कि इसको हम फिर potassium से करते कि जो ज़्यादा एक्सेस हो रहा है फिर हम उससे करते। तो ऐसे केस में ध्यान रखिए कि हम 100 से देखते हैं फिर 150 से देखते हैं, तो जो न्यूट्रिएंट ज़्यादा एक्सेस में जा रहा है उसके रिस्पेक्ट में हम डोज कम करते हैं। तो ये अब आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसे केस में हमने पहले phosphorus के साथ क्यों किया, क्योंकि phosphorus एक्सेस हो रहा था। मान लीजिए यही डोज होती, फिर से समझा देता हूं आपको, 40 60 20, और अगर हम मान लीजिए 188 केजी phosphorus से करते तो 188 केजी NPK से हमारे पास 30 केजी potassium आता जो कि एक्सेस हो जाता। तो ऐसे केस में हम जो कैलकुलेशन करते वो करते कि 20 केजी potassium के लिए हमें कितना NPK देना पड़ेगा, तो उससे फिर phosphorus पूरा नहीं होता, फिर हमें phosphorus देने के लिए SSP देनी पड़ती। तो कोई भी न्यूट्रिएंट अगर डिफिशियंस होता है, डिफिशियंसी आती है, मतलब सॉरी कमी आती है उसको देने में, डिफिशियंसी नहीं मतलब डेफिसिट होता है वो, तो हम क्या करते हैं, Nitrogen को हम Urea से पूरा करते हैं, phosphorus को SSP से पूरा करते हैं, potassium को MOP से पूरा करते हैं। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए कि हम ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि इसमें केवल सिंगल न्यूट्रिएंट है, अगर डबल न्यूट्रिएंट हो जाए तो दूसरा न्यूट्रिएंट भी उसके साथ चला जाएगा। तो इस बात को ध्यान रखना है कि जो न्यूट्रिएंट कमी हो रहा है उसको हम कैसे पूरा करें, और जो न्यूट्रिएंट ज़्यादा अमाउंट में चला जा रहा है फिर उसके रिस्पेक्ट में हम कैलकुलेशन करते हैं कि पहले उसकी डोज को हम पूरा कर दें, फिर दूसरे न्यूट्रिएंट को देखें कि इसको हम Urea से पूरा करें या SSP से पूरा करें या MOP से पूरा करें। तो ये मैंने आपको डिफरेंट Fertilizers के साथ कैलकुलेशन बताई।
आई होप ये आपको क्लियर सारी चीज़ें हो गई होंगी, हम कैसे इसको कैलकुलेट करते हैं। ये एक बिल्कुल रैशनल एग्जाम्पल है, हम Fertilizers को ऐसे ही यूज़ करते हैं, 120 60 40 में यूज़ करते हैं और जनरली 40 के जी हम बेसल में डालते हैं, 60 के जी और 40 के जी हम बेसल में डालते हैं phosphorus potassium, और यही हमारे पास Fertilizers होते हैं। तो ये मैंने आपको दो तरीके से बता दिया कि हम कन्वर्जन फैक्टर से डायरेक्टली कैसे यूज़ करें और प्रोसीजर भी मैंने आपको बता दिया कैसे करें। तो ये आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। तो इसको लाइक करें और स्टूडेंट्स का शेयर करें। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you very much.